कई साल पहले हमारे घर से कुछ ही दूरी पर एक डार्लिंग परिवार रहता था उनके परिवार में तीन बच्चे थे उनके नाम थे जैन, माइकल और वेंडी वेंडी हमेशा अपनी मा को बताती थी कि किस तरह से पीटर पैन उसके कमरे में बांसुरी बजाता था मा हमेशा उसे कहती थी कि ये सब उसकी कल्प ना है, कमरे में पत्ते भी दिखाए देते थे, जो उसे उलजन में डाल देते थे वेंडी हमेशा कहती थी कि पत्ते पीटर पैन से गिरते हैं एक राज जब उसके माता पीता बाहर गए हुए थे और बच्चों को घर पर अकेले छोड़ा था जब उन्हें नींद आई वो सारे सो गए पीटर पैन कपरे में आया और उन पत्तों को खोजन लगा जो वहाँ छूड़ गए थे उसी पल वेंडी जाग गई पीटर पैन मैं तुम्हारा ही इंतिजार कर रही थी आप असली है इस पर किसी को भी विश्वास नहीं वेंडी ने पीटर को पत्ते वापिस कर दिये जिन्हें वो पीटर के लिए छुपा रही थी उसे पीटर बहुत पसंद आया वेंडी क्या मैं तुम्हें एक अद्भूट साहसिक कथा सुना सकता हूँ मुझे साहसिक कहानी नहीं सुननी है मैं एक पीटर पैन जिना चाहती उसी समय पीटर की छोटी मित्र परी टिंकर बिल खिड़की से अंदर आई मुझे पता था तुम यहीं मिलोगे क्या तुम मेरे बिना एक ने साहस की तैयारी कर रहे थे तुम जानती हो कि तुम्हारे बिना कुछ करपाना मेरे लिए संभव नहीं है वेंडी ने अपने भायों को जगाया उन्होंने पीटर पैन और टिंकर बिल को आश्चरिय से देखा अच्छा तो तुम उढ़ने के लिए तैयार हो टिंकर बिल ने परों की धूल जटकी और बन कर लिये और वो हवा में तैर गये और सबने एक साथ घर छोड़ दिया बच्चे तुरंथी नेवर लैंड की ओर बढ़ रहे थे लंबी यात्रा के बार वे नेवर लैंड पहुचे जल परियाम जंगली जानवर इंडियन समुद्री डाको और खोई हुए लड़के भी थे उन सब में सबसे खतरनाग थे कैप्टन होक कैप्टन होक पिटर पैन का दुश्मन था इसका कारण ये कि एक बार जब वो लड़ रहे थे पीटर ने उसका हाथ काटा था और एक विशाल मगरमच ने वो खा लिया था उसके हाथ के साथ उसने घड़ी भी निगल ली थी और इसलिए मगरमच हमेशा टिक टॉक आवाजे करता था इसलिए कैप्टन होक को हमेशा पता चल जाता था कि मगरमच पास में है उसकी टिक टॉक आवाज की वजह से डेक पर अपने दुरबीन से चारो और देखते हुए कप्तान को सामने की पहाडी पर पीटर पैन बच्चों की साथ दिखाई दिया उसने तुरंद आदमियों को तोपों में आग लगाने के आदेश दिये पीटर पैन और बच्चों को तोपों से दूर जाना बहुत मुश्किल था टिंकर बेल तुम बच्चों को किसी सुरक्षित जगे ले जाओ, मैं हुक से निपढ़ता हूँ टिंकर बेल को वेंडी से बहुत चलन होती थी, इसलिए वो उसे पिटर पैंस से दूर रखना चाहती थी कुछ बहाने बना कर उसने वेंडी को वही पहाड़ी पर छोड़ कर जिन और मैकल को समुद्रत पर एक सुरक्षित जगा ले गई द्वीप पर रहने वाले एक खोई लड़के ने वेंडी को दूर से देखा और उससे दूश्मन समझ कर घायल कर दिया उसी समय पीटर पैन कैप्टन हुग से लड़ रहा था लेकिन अचानक उसका हाथ खाने वाला मगर मच देखकर दर के मारे हुग भाग गया जब पीटर पैन वापस आ रहा था तब उसने वेंडी को चट्टानों पर घायल पड़ा हुआ देखा वो बहुत परेशान हो गया खोई हुए लड़कों को खेद हो रहा था जब उन्हें बता चला कि वेंडी दुश्मन नहीं बलकि पीटर की दोस्त है मैंने बच्चों को आपके सहारे चोड़ा था टिकर बेल को भी दुख हुआ उसने महसूस किया कि उसने बहुत गलत किया है मुझे माफ कर दो पीटर दोबारा ऐसा नहीं होगा मैं वादा करती हूँ खोए बच्चों ने वेंडी और उसके भाईयों के लिए खुबसूरत घर बनाया रात में वे सभी पेड़ों के नीचे घर में सोते और वेंडी के कहानियों को सुनते और पीटर घर के बाहर निगरानी करता था एक दिन जब वे चटानों पर आराम कर रहे थे तो उन्होंने समुद्री डाकों को आते देखा समुदरी डाकों ने भारतिय प्रमुकी बेटी को पंधक बना लिया था पीटर पैन और लड़के प्रमुकी बेटी को बचाने चले गए उनके और समुदरी डाकों के बीच बड़ी लड़ाई हुई अंत में उन्होंने बेटी को बचा लिया और उसे प्रमुक के पास ले गए उस दिन के बाद इंडियन्स, पीटर पैन और खोई लड़के बहुत करीबी दोस्त बन गए इतना ही नहीं, मुख्यमंद्री ने लड़कों के रक्षा के लिए अपने दोस्त्रेश्थ आदमियों को पीटर पैन के साथ रहने के आदेश दिये बेशक, कैप्टन हुक इस बारे में क्रोधित थे एक दिन मैं तुम्हें हराओंगा पीटर पैन और तुम बच नहीं पाओगे अहाँ एक रात जब वेंदी अपने परिवार की कहानी बताने लगी तब पीटर को एहसास हुआ कि वो और उसके भाई परिवार को कितना याद कर रहे है इसलिए उसने कहा कि अगर वे चाहे तो वापस जा सकते हैं पर वे रहना चाहते थे जब वे लंबी यात्रा के लिए पैकिंग कर रहे थे तो समूदरी डाकों ने उन पर हमला किया भारतियों के लिए जाल फैला कर उन्हें पकड़ने के बाद समुदरी डाकों ने लड़कों को पकड़ लिया पीटर पैन घर पर सो रहा था और लड़कों के साथ क्या हुआ इस बात से अंजान था कैप्टन हुक ने उसे सोती हुए देख लिया था वो पीटर पैन के घर का दर्वाजा खोल नहीं सका फिर भी उसने साथ लाया जहर दर्वाजे के नीचे की बोतल में भर दिया जिसकी वज़ा से पीटर हेल तक सोता रहा पीटर पैन पूरा दिन सोता रहा और जब वो उठा टिंकर बेल अंदर आई जो कुछ भी लड़कों के साथ हुआ बताने पर पीटर पैन और टिंकर बेल लड़कों को बचाने निकल पड़े जब वे समुदरी डाकों के मुख्याले हैपी रॉक पर पहुँचे उन्होंने देखा कि पहरेदारी पर कोई समुदरी डाकों नहीं था जब वे चेटां की दूसरी तरफ गये तो वहां का नजारा देखकर चौक गये वेंडी, जैन, माइकल और खोई हुए लड़के सभी खंबों से बंधी हुए थे और कैप्टन हुग हाथ में जलती मशाल पकड़ी हुए था मारी आखरी इचा क्या है? वेंडी जो सबसे बड़ी थी उसने बोलना शुरू किया प्रिये दोस्तों, मेरी आखरी शफ्ट वो होंगे जो तुम्हारी माने बताए होंगे अगर आज वो यहां होती तो कहती कि डरने की कोई बात नहीं और नीटरता से अपनी मौत का सामना करो साहसी बनो, डयालूता हमेशा जित्ती है हमेशा वेंडी की शब सुनकर कैप्टन हूप को बढ़ा गुसा आया वो उसे नाव पर ले आया और उसे एक बड़े खंबे से बान दिया इसी समय पीटर पैन और टिंकर बेल लड़कों को वहां बचाने आप पहुँचे इसी समय भारतिय और उनके प्रमुक भी वहां मदत के लिए आप हुँचे इससे पीटर पैन बहुत खुश हुआ क्यूँकि उनकी मदत से उन्होंने लड़कों को बचा लिया अब वेंडी को छुडाने का समय था पिटर पैन और लड़के काप्टन हुक के जहास पर पहुँचे जहां कुछ ही समुदरी डाकू बचे हुए थे और जब उन्हें एसास हुआ कि वो पिट जाएंगे वे जहासे कुद गए पिटर पैन और लड़कों ने काप्टन हुक के तरफ बढ़ना शुरू किया ताकि वो पिछे के और चल सके और अच्छानक उसने एक आवाज सुनी वो आवाज जिसका उसे सबसे ज्यादा डर था डर के मारे काप्टन ने जब पिछे मुड़कर देखा तो मगरमच उसका पानी में गिरने का इंतिजार कर रही थी बचाओ पलग जपकते ही वो नाव की दूसरी और भागा और पानी में कुद गया जितनी जल्दी हो सके उसने तैरना शुरू किया पिछे पैन और लड़के हसने लगे उस पल से हूक का जहाज लड़कों का था और उनके कप्तान पीचो पैन थे हम आपके आदेश के लिए तयार है काप्टन पीटर चलो चलते हैं लड़कों ने रसियों को उतार दिया और पालिया अपने सारी शक्तियों से उठी टिंकर बेल चलो उड़ते हैं डार्लिंग परिवार के घर की तरफ बच्चे ये सुनकर बहुत खुश हुए वेंडी, जैन, माइकल अपने माता पिदा के पास जाने वाले थे जिन्हें वे बेहत याद कर रहे थे जब टिंकर बेल ने परोगी धुल जट की अचानक जहाज हवाई जहाज बना और आकाश में उड़ने लगा वेंडी घर जाने के लिए और उन्हें पीटर पैन, टिंकर बेल और नेवर लैंड के बारे में बताने के लिए बेचें थी उस दिन से नेवर लैंड उनका दूसरा घर था और पीटर पैन उनका सबसे अच्छा दोस्त कर दोस्त बहुत साल पहले दूर एक देश में एक सुन्दर और प्यार इसी लड़की थी उसकी मम्मी के गुजर जाने पर उसके पापा ने एक दूसरी औरत से शादी कर ली ये सौतेली मा तो बुरी ही थी उनकी दोनों बेटिया भी वैसी ही थी सौतेली मा और बहने उसके साथ बहुत बुरा सलूप करती थी इव तुम हमारे साथ नहीं बैठ सकती पिलकुल नहीं कहीं और बैठ अरे ग्लास फूट गया जल्दी साफ कर देख क्या रही है तू इन दोनों के मौज मस्तियों के दिन थे और इस बिचारी के सर पर सारे काम का बोज घर पे सब उसे सिंड्रेला कहते थे कभी फुरसत होती तो वो अपनी बिल्ली के साथ पूचते हुए कोईले के पास बैठ के आग जला कर आग तापती थी एक दिन उन्हें राज महल से न्योता आया प्रिंस की शान में एक बड़ी पार्टी रखी गई है शादी के लायक सभी लड़कियों को आमंत्रण है जब सौतेली मा अपनी बेटियों को तयार कर रही थी सिंड्रेला नो चाहते भी उनकी मदद कर रही थी प्रिंस को वहां तुम दोनों से ज़्यादा खुब सुर्ट कोई नहीं दिखना चाहिए मैं क्यों नहीं आ सकती शादी के लायक सभी लड़कियों को बुलाया है अच्छा ये कपड़े पहन के तु पार्टी में जाएगी पार्टी की शाम सिंड्रेला घर पर अकेली अपने हालात पर रो रही थी उसी वह चिमनी में एक रोश्णी नजर आई और उस रोश्णी से निकली एक खुब सूरत परी जो दिख रहा था उसे उस पर भी अकीन नहीं हो रहा था ये उसकी मा थी मा हलो मेरी बच्ची मैं तुम्हारी मदद करने आई हूँ तुम भी राजमहल की पाटी में जाओगी सच में पर कैसे मैं तुम्हारी मदद करूँगी जाओ और गार्डिन से सबसे बड़ा कद्दू लेक्याओ और बिल्ली मौसी तुम साथ चूहे पकड़ कर लाओ उस परी ने पलक छपकते ही अपने जादू से उस कद्दू को एक शानदार सवारी में बदल दिया फिर उसने अपनी जादूई छड़ी चूहो की तरफ खुमाई चूहो में से एक को उसने ड्राइवर बनाया और बाकी छे चूहे बन गए शानदार घोड़े जाओ अब तुम्हारी बाल मैं तो राचकुमारी लग रही हूँ पर मा मुझे नाचना नहीं आता अकर प्रिंस के साथ डांस करना पड़ा तो इन जादूई जूतों को पहन कर सबसे अच्छा नाचोगी तुम तुम्हें प्रिंस के साथ जरूर नाचना होगा पर एक बात जरूर याद रखना ये सारा जादू आधी रात तक ही रहेगा तुम्हें वहाँ से बारा पचे के पहले ही निकलना होगा पक्का मैं आचाओंगी आधी रात से पहले प्रामिस आप मुझे फिर से कब मिलोगे मम्मी? मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ बेटी जैसे ही हमारी सिंड्रेला राजमहल पहुचती है सबके साब उसे देखकर चका चौन रह जाते है दोनु सौतली बेहने उसे पहचान ही नहीं पाई और प्रिंस वो तो उसकी सुन्दरता पर मर मिटा था महराज और महरानी भी उसे चाहाने लगे थे प्रिंसस हो तो ऐसी प्रिंसस से रहा नहीं गया और वो सिंड्रेला के साथ नाचने लगा क्या सुन्दर नाच रही थी वो उसके पास वो जूते जो थे सौतेली मा और बेहने जलन के मारी धूआ धूआ हो रही थी सिंड्रेला इतनी खुश थी कि उसे वक्त का होश ही नहीं रहा और वो मम्मी को किया हुआ वादा भूल गई अचानक उसकी नजर घड़ी पर पड़ी बारा बजने ही वाले थे प्रिंस को वही खड़ा छोड़ कर वो सीडियों से नीचे भागाए और भागते हुए उसका एक चूता वही छूट गया पर अब वो उसे जाके उठा भी नहीं सकती थी प्रिंस उसे ढूंडता हुआ वहाँ पहुचा और वहाँ उसे मिला सिंड्रेला का जूता ये जूता जिनका भी हो उन्हें ढूंड कर लाइए दुनिया भर में कहीं भी हो वो मिलनी चाहिए सिपाही पूरे राज्य के हर घर में जाकर लड़कियों को जूता पहनाते रहे पर वो जूता किसी के भी पैर में नहीं आया आखिर वह पहुचे सिंड्रेला के घर दोनों बहनों ने जूता पहनने के बहुत कोशिश की सरसा और चोर लगाओ तो आज आएगा क्या है ना मेरी बेटी का पैर सूच गया है काम करकर के पर वो जूता उन दोनों के पैर में नहीं आया सिपाहीों को घर पर एक और लड़की नजर आई घर में एक और लड़की है जैसे ही सिंड्रेला ने वो जूता पहना वो उसके पैर में एकदम सही बैट गया सिंड्रेला को राज महल ले गए सिंड्रेला के राज महल पहुचने पर प्रिंज ने उसे देखते ही पहचान लिया और वो उसे देखकर बहुत खुश था प्रिंस ने जुपकर सिंड्रेला से पूछा प्रिंसेस क्या आप मुझसे शादी करेंगी? बिना किसी जुजब के सिंड्रेला ने ये रिष्टा मन्जूर कर लिया और वो हमेशा खुशी खुशी साथ रहने लगे पर मेरे चूटो का जादू अब तक कैसे चल रहा है? मैं हमेशा तुम्हारे साथ हूँ बेटी मैं अब समझी मम्मी ये सब आपका ही कराया था अब तक कैसे भादा रहा है